चलिए स्टूडेंट्स हम लोग question number सेवन को सॉल्व करते हैं। देखिए question number सेवन क्या दिया है, प्रमेय 6.1 का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि एक त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से होकर दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को क्या करती है, समद्विभाजित करती है। तो हमें ये प्रूव करना है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले एक त्रिभुज बना लेते हैं। समझिए हमारे पास एक त्रिभुज इस तरीके से है और ये जो त्रिभुज है हमने इसको नाम दिया, हमारा कौन सा त्रिभुज है, ए बी सी त्रिभुज है। इसमें नेक्स्ट क्या कह रहा है, नेक्स्ट कह रहा है कि एक भुजा के मध्य बिंदु से, एक भुजा मान रहे भुजा ये भी है और इस भुजा का जो मध्य बिंदु है वो क्या है, डी है। मध्य बिंदु से होकर यानी कि यहाँ से होकर दूसरी भुजा के समांतर, एक को आप दूसरी मान लीजिए, एक को तीसरी भुजा मान लीजिए। तो ये हम ले रहे हैं हमारी कौन सी भुजा है, दूसरी भुजा है और ये हमारी तीसरी भुजा है। ठीक है, अब कह रहा है दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा, दूसरी भुजा, दूसरी भुजा ये है तो इसके समांतर एक रेखा कुछ इस तरीके से खींची जा रही है और खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। और ये जो तीसरी भुजा है, इस तीसरी भुजा को ये जो रेखा डी है, इसको हम नाम दे देते हैं यहाँ पे, ये जो पॉइंट ए ही है और ये जो हमारी डी ई है, डी क्या कर रही है, इस ए सी को दो बराबर भागों में समद्विभाजित करती है। हमें ये सिद्ध करना है। ठीक है, समझिए हमें क्या सिद्ध करना है, हमें सिद्ध करना है कि ये जो डी ई है, डी लाइन ए बी को दो बराबर भागों में काट रही है, यानी कि समद्विभाजित करती है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं और हमें किस प्रमेय का यूज करना है, हमें प्रमेय 6.1 देख लीजिए, प्रमेय 6.1 है क्या, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर, किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को, अन्य दो भुजा हमारी ये हो गई, भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए, एक रेखा कुछ इस तरीके से अगर खींची जा रही है तो ये अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित होती हैं, यानी कि ए वाली भुजा और ए वाली भुजा एक ही अनुपात में विभाजित होगी, यानी कि ए डी और बी डी का जो अनुपात होगा वो बराबर होगा किसके, ए ई और सी के अनुपात के। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, देखिए हमारा क्या हो जाएगा। तो हम लोग देखते हैं त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में डी क्या है, डी समांतर है किसके, बी सी के, डी ई समांतर बी सी, और ये जो पॉइंट डी है ए बी का मध्य बिंदु है, समझ लीजिए पॉइंट डी ए बी का मध्य बिंदु है, यानी कि ए वाली भुजा बराबर होगी इस वाली भुजा के, तो ए डी बराबर होगा किसके, बी डी के, ए डी बराबर होगा बी डी के, ए हमें दिया है। नेक्स्ट, अब देखिए क्या हो जाएगा, अब हम लोग प्रमेय को अप्लाई करेंगे। लिखिए प्रमेय 6.1 से, तो 6.1 से क्या हो जाएगा, ए डी और बी डी का जो अनुपात होगा, ए डी बी डी का अनुपात बराबर किसके होगा, ए ई और सी ई के अनुपात के, ए ई और सी के। यहाँ से देखिए इसको मान लेते हैं क्या, समीकरण नंबर एक, और इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर दो। लिख दीजिए समीकरण एक और दो से, समीकरण एक और दो से, तो समीकरण एक और दो से क्या हो जाएगा, यहाँ से A D is equal to B D हम समीकरण दो में रख देंगे, तो रख दीजिए ए डी के स्थान पर समीकरण एक से आप बी डी रखिए, तो क्या हो जाएगा, B D upon B D बराबर हो जाएगा ए ई अपॉन सी ई, बराबर हो गया। अब देखिए बी डी बी डी से कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास क्या हो जाएगा, one upon one is equal to हो जाएगा ए ई अपॉन सी ई के, और यहाँ से हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, सी ई बराबर क्या हो जाएगा, सी ई बराबर हो जाएगा हमारा ए ई के। यानी कि अब आप लोग चित्र में देखिए, ये जो सी ई है, ये जो सी ई है, ये बराबर किसके है, ए बराबर ए ई है, यानी कि हमारी ए वाली भुजा बराबर है इस वाली भुजा के। तो इसके कहने का मतलब है कि ये जो बिंदु ई है, ये जो बिंदु ई है तीसरी भुजा यानी कि ए सी को समद्विभाजित करती है। तो ये क्या हुआ, अतः इससे यह सिद्ध होता है, होता है कि दूसरी भुजा के समांतर, दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। ये हमारी पहली भुजा है, ये दूसरी भुजा है, तीसरी भुजा है। और इस तरीके से हमने सिद्ध किया कि ये जो दूसरी भुजा के समांतर ये जो डीई रेखा खींची गई है, ये डीई रेखा तीसरी भुजा को क्या कर रही है, समद्विभाजित कर रही है। और समद्विभाजित करने का मतलब होता है कि रेखा को दो बराबर भागों में बांट रही है। तो स्टूडेंट्स, इस तरीके से हमने इस question नंबर सेवन को सॉल्व किया। तो चलिए गाइज, आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.